हेलो एवरीवन, हमारे इस वीडियो में हम राजस्थान के इतिहास के स्रोत, जिस जिससे हम राजस्थान का इतिहास का पता लगा सकते हैं, उनके बारे में जो जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जो आए हुए हैं एग्जाम्स में, उनको हम इसमें डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो चलो स्टार्ट करते हैं। देखो, जो पहला क्वेश्चन है उसमें हमें इधर पुस्तकों के नाम दे रखे हैं और इधर उनके लेखक के नाम दे रखे हैं, उनको मैच करना है, ठीक है। हमीर नारायण किसने लिखी, वीर मायणा, रघुनाथ रूपक, किरतार बावनी। देखो ऐसे जो क्वेश्चन आते हैं, अगर उनमें से अपन को एक भी आता है ना, एक दो क्वेश्चन भी हमें आते हैं, तो बहुत ईजिली ऐसे क्वेश्चन को सोल्व कर सकते हैं, ठीक है। तो जो पहला क्वेश्चन है, पहले जो पुस्तक का नाम है हमीरा हमीरायण, ठीक है। इसका मुझे ध्यान है कि जो हमीरायण है उसको लिखा था भांडव व्यास ने, ठीक है। हमीरायण क्या है, इसमें रणथंभौर के जो चौहान है, रणथंभौर के जो चौहान राजा थे, स्पेशली वहां का हमीर देव चौहान, उसके बारे में इसमें बताया गया है, ठीक है। तो पहले में आएगा, ए में आएगा फोर, तो ए में अगर हम फोर देखें तो सिर्फ एक ऑप्शन में है, तो इसका आंसर आ जाएगा थर्ड, ठीक है। इसके हिसाब से बी वीर मायणा का आंसर आएगा बादर ने लिखी थी, वीर मायणा को बादर ने लिखा है, ठीक है। सी में आ जाएगा रघुनाथ रूपक को मंछाराम सेवक ने लिखा है, ठीक है। और किरतार बावनी को लिखा है, किरतार बावनी को लिखा है डी को थर्ड दुर्शा आडा ने, और ए को लिखा है फोर ने, ठीक है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है कि राजस्थान के किस जिले में युद्ध संग्रहालय की स्थापना अगस्त 2015 में की गई थी? तो 24 अगस्त 2015 को जैसलमेर में युद्ध संग्रहालय की स्थापना की गई थी और पश्चिमी भारत का जो पश्चिमी भाग है उसमें यह पहला युद्ध संग्रहालय बनाया गया है, क्योंकि राजस्थान के पश्चिमी भाग बिल्कुल पाकिस्तान सीमा पर आता है जैसलमेर, ठीक है। तो भारत के बिल्कुल पश्चिमी भाग में पहला युद्ध संग्रहालय बनाया गया है। थर्ड क्वेश्चन है, कर्नल जेम्स टोड ने अपना यात्रा वृत्तांत ट्रेवल्स इन वेस्टर्न इंडिया किसे समर्पित किया, ठीक है। देखो कर्नल जेम्स टोड के बारे में अगर हम थोड़ा सा पता करें तो ये इंग्लैंड के निवासी थे। कहाँ के निवासी थे? इंग्लैंड के निवासी थे और ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी में काम करने के लिए भारत आए थे, ठीक है। पहले इनको कहाँ की जिम्मेदारी दी गई थी? इनको मेवाड़ और हाड़ौती क्षेत्र की जिम्मेदारी टोड को दी गई थी। उसके बाद में इनको मारवाड़ संभालने के लिए भी दिया गया, ठीक है। तो यहाँ पर उन्होंने मारवाड़ की जब स्थिति को सुधारने के लिए उन्होंने काम किया तो यहाँ के पूरे इतिहास को उन्होंने उठाया और जब ये इंग्लैंड गई तो वहां पर उसकी स्टडी की और इन्होंने दो मुख्य पुस्तकें लिखी। एक तो हम पढ़ते हैं annals and antiquities of Rajasthan, उसके दो पार्ट लिखे इसने, और एक इसने बुक लिखी travels in central, travels in central and western Rajput states of Rajasthan, ठीक है। ये वाली जो बुक है कर्नल जेम्स टोड की, वो वाली बुक जो annals and antiquities of Rajasthan हम पढ़ते हैं, वो वाली बुक इन्होंने अपने जीते जी, मतलब जब ये जिंदा थे तभी इनकी पब्लिश हो चुकी थी, खुद के खर्चे पर, उसका पहला भाग खुद के खर्चे पर इन्होंने पब्लिश करवाया था। लेकिन इनकी जो ये बुक है ट्रेवल्स इन वेस्टर्न इंडिया, ये इनकी मृत्यु के बाद में अठारह सौ उनचालीस में पब्लिश हुई थी, ठीक है। और ये बुक को इन्होंने अपने गुरु यति ज्ञानचंद्र को समर्पित किया था। तो इस क्वेश्चन से हमें क्या पता चल गया, एक तो इनकी बुक इनकी मृत्यु के बाद में पब्लिश हुई ये वाली, और एक इनके गुरु का नाम पता चल गया हमें, गुरु यति ज्ञानचंद्र, ठीक है। जो नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है वो है कि निम्न कथनों में से कौन सा कथन चीरवा अभिलेख के बारे, शिलालेख के बारे में सही है। चीरवा शिलालेख के बारे में क्या क्या कथन सही है वो हमें पता होना चाहिए, ठीक है। देखो पहला जो ऑप्शन है कि बारह सौ तिहत्तर ईस्वी में संस्कृत भाषा में लिखा गया, ठीक है। संस्कृत भाषा में तो लिखा गया, उसके अलावा ये देवनागरी लिपि में लिखा गया था, ठीक है। देखो आगे जो एग्जाम आएंगे उनमें संस्कृत भाषा ना देकर ये पूछ लिया जाए कि वो देवनागरी लिपि में लिखा गया था, तो हमें दोनों चीजें ध्यान होनी चाहिए कि संस्कृत भाषा और देवनागरी लिपि में लिखा गया था। ये बिल्कुल सही बात है कि बारह सौ तिहत्तर में ये लिखा गया था। और चीरवा शिलालेख हमें कहाँ से मिला है, तो ये हमें उदयपुर से प्राप्त हुआ है, ठीक है।
नेक्स्ट इसका जो ऑप्शन है वो है कि रत्न प्रभुसूरी इसके प्रशस्तिकार थे, तो ये भी सही बात है कि वो इसके प्रशस्तिकार थे। तीसरा ये है कि शिल्पी देहलन, इसके जो देहलन जो है शिल्पी, ठीक है, प्रशस्तिकार मतलब प्रशस्ति बनाई, शिल्पी मतलब शिल्पकार, ये जो प्रशस्ति जिसने शिल्प की, शिल्प की किया वो देहलन दे, ठीक है, तो ये भी बिल्कुल सही है। अग्निकुंड से उत्पन्न राजपूतों का इसमें उल्लेख है, तो ये ये इसका ऑप्शन गलत है, ठीक है। अग्निकुंड से राजपूतों की चार शाखाओं का उत्पन्न हुआ था, ठीक है, और गुरु वशिष्ठ आबू पर्वत पर क्या कर रहे थे, यज्ञ कर रहे थे, और उससे चार राजपूत जातियों की उत्पन्न हुई थी। ये किसने बताया, ये चंद्रवरदाई ने बताया है अपनी पुस्तक पृथ्वीराज रासो में, ठीक है। तो फर्स्ट, सेकंड और थर्ड, तो इसका आंसर आ जाएगा सेकंड, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस शिलालेख में चौहानों को गोत्स वत्स गोत्र ब्राह्मण कहा गया है? कौन सा ऐसा शिलालेख है जिसमें चौहानों को वत्स गोत्र ब्राह्मण कहा गया है? तो इसका आंसर आ जाएगा बिजोलिया शिलालेख, ठीक है। अब थोड़ा सा हम बिजोलिया शिलालेख के बारे में पता कर लेते हैं। 1170 ईस्वी में ये शिलालेख लिखा गया था, ठीक है। बिजोलिया शिलालेख भीलवाड़ा में हमें मिला है, ठीक है। इसके जो वो थे प्रशस्तिकार थे, उनका नाम था गुणभद्र, ठीक है। बिजोलिया शिलालेख में इसके बारे में बताया गया है कि चौहानों की चौहानों की स्थापना उनके आदि पुरुष वासुदेव चौहान ने की थी पांच सौ इक्यावन ईस्वी में, और शाकंभरी में स्थापना की थी और अही छतरपुर नागौर को अपनी राजधानी बनाया बताया था। ये बात कहाँ बताई गई है? बिजोलिया शिलालेख में। और इसमें कौन से चौहानों को वत्स गोत्र बताया गया है? सांभर, सांभर और कहाँ के चौहानों को? अजमेर के चौहानों को वत्स गोत्र ब्राह्मण बताया गया है, ठीक है। दो चार ऑप्शन में से इसका आंसर आ जाएगा बिजोलिया। चीरवा के बारे में अभी हमने पता किया, इन दो के बारे में भी हम थोड़ा पता कर लेते हैं कि श्रृंग ऋषि जो शिलालेख है, ये जो मेवाड़ का राजा हुआ था मोकल, मोकल कौन? कुंभा का पिता, ठीक है, कुंभा का पिता मोकल राजा, उसके समय में ये शिलालेख लिखा गया था, ठीक है। इसका जो रचयिता है वो है कविराज वाणी विलास योगेश्वर, कविराज वाणी विलास योगेश्वर, ठीक है। अपराजित जो शिलालेख है ये गुहिल राजा अपराजित हुए थे, गुहिल राजा अपराजित हुए थे, उनके बारे में इसमें बताया गया है, ठीक है। और इसके जो रचयिता है वो है दामोदर। तो ये थोड़ा थोड़ा हमने इसके बारे में डिस्कस किया और इसका आंसर आ जाएगा बिजोलिया शिलालेख। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि बड़वा ग्राम कोटा से कितने मोयरी यूप, यूप अभिलेख प्राप्त हुए हैं? यूप का अर्थ क्या होता है? यूप का अर्थ है स्तंभ, ठीक है, स्तंभ का एक प्रकार होता है, तो इसका आंसर आ जाएगा तीन, ठीक है। तीन यूप अभिलेख हमें प्राप्त हुए हैं। मोखरी राजाओं का, मोखरी राजाओं का सबसे पुराना और पहला अभिलेख था ये बड़वा ग्राम अभिलेख, ठीक है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है कि मारवाड़ा परगनारी विगत ग्रंथ किसने लिखा है? नेक्स्ट सेवन क्वेश्चन है, मारवाड़ा परगनारी विगत जो ग्रंथ है वो किसने लिखा है? तो हमें ध्यान होना चाहिए कि ये ग्रंथ मूणोत नैन्सी ने लिखा है, ठीक है। मूणोत नैन्सी जो राजा था, मूणोत नैन्सी जो जो यहाँ राजा सॉरी विद्वान हुआ, वो जसवंत सिंह प्रथम, जसवंत सिंह प्रथम, ठीक है, जसवंत सिंह प्रथम राजा हुआ कहाँ का? मारवाड़ का। उसके दरबार में कवि था मूणोत नैन्सी। इसके अलावा नैन्सी ने एक ग्रंथ और लिखा था, नैन्सी री ख्यात, नैन्सी री ख्यात, ठीक है। तो इसका आंसर आ जाएगा ये। राज नेक्स्ट क्वेश्चन है, राजस्थान प्राच्य विद्या प्रतिष्ठान कहाँ स्थित है? तो इसका आंसर आएगा जोधपुर, ठीक है। देखो ये जोधपुर में मुख्य रूप से जोधपुर में एस्टेब्लिश है, इसके अलावा बीकानेर में, जयपुर में, अलवर में इसकी शाखाएं भी एस्टेब्लिश है। यहाँ पे प्राचीन जो ग्रंथ है, ठीक है, अलग अलग भाषाओं में और राजस्थानी साहित्य, इनको यहाँ पर संग्रह किया जाता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मुंडियारी ख्यात का विषय है, मुंडियारी ख्यात का विषय है। देखो पहले तो हमें पता होना चाहिए ख्यात होती क्या है।
किसी भी जगह को, किसी भी जगह को जब ख्याति दिलवानी होती है तो उसके लिए उस जगह का विस्तृत इतिहास लिखा जाता है। विस्तृत इतिहास मतलब मतलब एक एक चीज को, एक एक जो वहां पर घटना हुई उसको विस्तार रूप में बताया जाए, वहां की हर चीज को शौर्य और वीर साहस की गाथाओं के बारे में जब वहां बताया जाए तो उस जगह के, वहां के लोगों का, वहां के राजाओं को ख्याति मिलेगी, ठीक है। तो ख्यात का सामान्य अगर अर्थ हम देखें तो ख्याति प्रतिपादित करना, ठीक है। तो मुंडियारी ख्यात का विषय है मारवाड़ के राठौड़। देखो अगर मुंडियार जगह का हम बात करें तो वर्तमान का जो नागौर है, ठीक है, उसके दक्षिण में ये जगह स्थित है। इसमें किसके बारे में बताया गया है मुंडियारी ख्यात के बारे में कि मारवाड़ का जो, मारवाड़ का राजा था राव सीहा, ठीक है, मतलब मारवाड़ में राठौड़ वंश की स्थापना की थी राव सीहा ने, और यहां से और कहां तक, जसवंत सिंह प्रथम तक, जसवंत सिंह प्रथम तक इसमें बताया गया है मुंडियारी ख्यात में। तो मारवाड़ के राठौड़ों का इसमें वर्णन किया गया है, ठीक है, मुंडियारी ख्यात में। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि राजपूताना की किस रियासत के सिक्कों पर एक और सम्राज्ञी विक्टोरिया का चेहरा और अंग्रेजी में विक्टोरिया एम्प्रेस लिखा होता था और दूसरी ओर नागरी तथा उर्दू लिपि में, नागरी तथा उर्दू लिपि में महाराजा का नाम लिखा होता था, ठीक है। एक तरफ तो महारानी विक्टोरिया का नाम, दूसरी तरफ उस राजा का नाम। अब हमें पता होना चाहिए कि कौन से राजा का नाम, तो महाराजा गंगा सिंह, ठीक है। अब महाराजा गंगा सिंह कहाँ का राजा था? बीकानेर का। तो सिक्के भी कहाँ के होंगे? बीकानेर के, ठीक है। तो इसका आंसर आ जाएगा बीकानेर, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि एक तरफ लेखक दे रखे हैं, एक तरफ ग्रंथ देकर दे रखे हैं और हमें करेक्ट को मिलाना है, ठीक है। देखो ये पुस्तक लेखकों के नाम दे रखे हैं, करनीदान, दौलत विजय, पद्मनाभ और जगजीवन भट्ट, ठीक है। और इधर ग्रंथ दे रखे हैं अजीतोदय, कान्हड़दे प्रतिबंध, खुमान रासो और सूरज प्रकाश, ठीक है। तो इसका आंसर आ जाएगा। देखो अगर हमें एक दो ऐसे क्वेश्चन हम पहले भी डिस्कस कर चुके हैं कि अगर हमें एक दो आंसर भी इसमें पता है तो इसका आंसर लगाना बहुत आसान है। तो इसका आंसर आ जाएगा पहला, ठीक है। मतलब करनीदान किसने लिखी थी? सूरज प्रकाश ने लिखी थी, ठीक है। पहले में। सेकंड का आंसर आ जाएगा सी, सेकंड में सी, मतलब दौलत विजय का राजा, दौलत विजय किसने लिखी थी? खुमान रासो ने लिखी थी, ठीक है। पद्मनाभ कान्हड़दे प्रबंध ने लिखी थी और जगजीवन भट्ट ने अजीतोदय लिखी थी, मतलब डी में फर्स्ट में आ जाएगा ए, ठीक है। ये इसका आंसर आ जाएगा। आप एक बार अच्छे से इस क्वेश्चन को देख लो। देखो ये क्वेश्चन है, ठीक है, ये क्वेश्चन हो गया, तीन तो ये लेखक हैं और ये ग्रंथ है, और फोर्थ आएगा ये जगजीवन भट्ट और सूरज प्रकाश, ठीक है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है कि निम्न में से, निम्न लेखकों में से कौन ए हिस्ट्री ऑफ राजस्थान का लेखक है? तो इसका आंसर आ जाएगा रीमा हुजा, ठीक है। पृथ्वीराज विजय का लेखक कौन है? नेक्स्ट क्वेश्चन है थर्टी नंबर का, पृथ्वीराज विजय का लेखक कौन है, ठीक है। तो हमें ध्यान होना चाहिए कि पृथ्वीराज विजय का जो लेखक है उसका नाम है जयानक भट्ट, और ये कौन से, कौन से राजा के समय में ये उसके दरबारी कवि थे, विद्वान थे? तो अजमेर का राजा हुआ है पृथ्वीराज चौहान तृतीय, ठीक है। ये उसी के समय में राजा, दरबारी विद्वान थे पृथ्वीराज चौहान तृतीय के समय में। अजमेर का जो चौहान वंश हुआ है वहां का राजा था। इसके अलावा उनके दरबार में एक और विद्वान थे जिनका नाम हम बार बार पढ़ते हैं, चंद्रबरदाई, ठीक है। तो दो हम विद्वानों के नाम याद किए पृथ्वीराज चौहान तृतीय से, एक तो चंद्रबरदाई जिन्होंने पृथ्वीराज रासो लिखी है और एक जयानक भट्ट, ठीक है, जिन्होंने पृथ्वीराज विजय लिखी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि राजस्थान के विख्यात इतिहासकार हुए हैं जो एक समाज सुधारक भी थे, ठीक है। तो इसका आंसर आ जाएगा हरविलास शारदा। हरविलास शारदा ने क्या किया था? पहले तो हमें पता होना चाहिए कि अजमेर में इनका जन्म हुआ था, हरविलास शारदा का। इनका जो जन्म हुआ था वो अठारह सौ सड़सठ में हुआ था और उन्नीस सौ पचपन में इनकी डेथ हो गई थी, ठीक है। अंग्रेजों के शासनकाल में इन्होंने क्या किया था कि बाल विवाह निषेध कानून बनवाने वाले ये इतिहासकार थे, समाज सुधारक थे, ठीक है। इन्होंने बाल विवाह को निषेध करवा दिया था ब्रिटिश काल में, ठीक है। तो हरविलास शारदा अजमेर जिले से संबंध रखते हैं, ठीक है।
देखो अठारह सौ सड़सठ में जन्म हुआ था, मतलब अठारह सौ सत्तावन की जो क्रांति हुई थी उसके बाद में इनका जन्म हुआ था। देखो कई क्वेश्चंस ऐसे आ जाते हैं कि हम अगर मेन मेन मुख्य मुख्य लोगों के अगर हम जिनका जन्म मृत्यु का भी ध्यान रखते हैं तो बहुत सारे क्वेश्चंस हम इनडायरेक्टली सॉल्व कर सकते हैं, ठीक है। देखो जैसे अगर ऐसे पूछ लें कि हरविलास शारदा अठारह सत्तावन की क्रांति के समय में थे, तो इससे हम डिस्कस कर सकते हैं, बता सकते हैं कि नहीं उनका तो जन्म ही बाद में हुआ है, ठीक है। तो ऐसे जो मुख्य मुख्य जो पर्सनैलिटीज है उनके बारे में, उनकी जन्म और मृत्यु के बारे में हमें ध्यान होना चाहिए। तो अठारह सौ सड़सठ में उनका जन्म हुआ था अजमेर में, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि पीथल द्वारा डिंगल भाषा में, पीथल द्वारा डिंगल भाषा में लिखे गए ग्रंथ हैं। तो पीथल कौन था पहले तो ये पता होना चाहिए कि पृथ्वीराज राठौड़, पृथ्वीराज राठौड़ को बोलते हैं पीथल। अभी पृथ्वीराज राठौड़ कौन था? देखो बीकानेर में राजा हुआ है कल्याणमल, उसने क्या किया था 1570 में जब नागौर दरबार लगा था अकबर का, तो उसने अधीनता स्वीकार कर ली थी मुगल साम्राज्य की, ठीक है। अब जैसे ही नागौर दरबार खत्म हुआ उसने क्या किया कि अपने एक बेटे पृथ्वीराज राठौड़ को अकबर की शरण में छोड़ दिया, उसकी सेवा के लिए छोड़ दिया, ठीक है। यही पृथ्वीराज राठौड़ को पीथल के नाम से जाना जाता है, ठीक है। और अकबर के नवरत्नों में से इनको एक माना जाता है। तो पीथल द्वारा डिंगल भाषा, अब डिंगल भाषा के बारे में हमें पता होना चाहिए। देखो पश्चिमी राजस्थान की जो साहित्यिक भाषा है वो डिंगल है, और पूर्वी राजस्थान की जो साहित्यिक भाषा है वो है पिंगल, मतलब ब्रज भाषा, ठीक है। तो गंगा लहरी भी उन्होंने लिखी थी पीथल ने, मतलब पृथ्वीराज राठौड़ ने, और वेली कृष्ण रुक्मणी भी उन्होंने लिखी थी। तो इसका आंसर आ जाएगा वन एंड टू, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है भारतीय प्राचीन लिपि माला के लेखक का क्या नाम है, ठीक है। तो भारतीय प्राचीन लिपि माला किसने लिखी थी? तो इसका आंसर आएगा गौरीशंकर हीराचंद ओझा, ठीक है। अब गौरीशंकर हीराचंद ओझा के बारे में थोड़ा सा डिस्कस कर लें कि सिरोही में उनका जन्म हुआ था, ठीक है, और अठारह में उनका जन्म और उन्नीस सौ सैंतालीस में उनकी मृत्यु हो गई थी, ठीक है। ये गौरीशंकर हीराचंद ओझा के बारे में, क्योंकि बहुत सारे जब हम थोड़ा सा बाद में जब राजस्थान का इतिहास पता करते हैं तो इनका बार बार नाम आता है, तो हमें पता होना चाहिए कि सिरोही जिले से संबंध रखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि शिशुपाल वध का लेखक कौन है, ठीक है। तो शिशुपाल वध का लेखक है भीनमाल का कवि माघ है, वो शिशुपाल वध का लेखक है, आठवीं सदी में ये, ये कवि हुआ था, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि पद्मावत के रचनाकार कौन है? तो पद्मावत के रचनाकार कौन है? मलिक मोहम्मद जायसी ने पद्मावत लिखी थी। अब ये पद्मावत किसके बारे में लिखी थी? मेवाड़ का राजा हुआ रावल रतन सिंह और उसकी पत्नी थी पद्मिनी। रावल रतन सिंह की पत्नी थी पद्मिनी, उसके लिए पद्मावत लिखी थी। और जो 1303 में जो राजा मेवाड़ का प्रथम शाखा जिसको बोलते हैं उसके बारे में भी ये पता चलता है कि कैसे अलाउद्दीन खिलजी ने पद्मिनी को पाने के लिए मेवाड़ पर आक्रमण किया था। तो वो कहानी जो हमें पद्मिनी की कथा जो मिलती है उससे उसके बारे में एक जो तथ्य है, एक प्रूफ है, वो पद्मावत से ही हमें मिलता है, ठीक है। वैसे ये बहुत सालों बाद में ये मलिक मोहम्मद जायसी ये तेरह सौ तीन में हो गया था और वो लगभग पंद्रह सौ चालीस के लगभग लिखी गई थी मलिक मोहम्मद जायसी के द्वारा ये पद्मावत रचना, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि पृथ्वीराज विजय के लेखक कौन है? तो अभी हम डिस्कस कर चुके हैं पृथ्वीराज विजय के लेखक जयानक भट्ट और अजमेर के चौहान वंश के राजा पृथ्वीराज चौहान तृतीय के दरबार में ये विद्वान थे। इसके अलावा कौन थे एक? तो वो पृथ्वीराज रासो के लेखक चंद्रबरदाई भी थी, उसमें उनके दरबार में विद्वान, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है शेखावटी क्षेत्र की कला संपदा के संरक्षण हेतु 28 जून 2006 को राजकीय संग्रहालय की स्थापना की गई, तो वो कहाँ की गई थी, ठीक है। तो इसका आंसर आ जाएगा सीकर में की गई थी। शेखावटी क्षेत्र में कौन कौन सा क्षेत्र आता है? सीकर, झुंझुनू, चूरू आता है, ठीक है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कान्हड़दे प्रबंध, कान्हड़दे प्रबंध के रचयिता कौन है? तो इसका आंसर आ जाएगा पद्मनाभ। नेक्स्ट क्वेश्चन है सत्रहवीं शताब्दी की रचना राज प्रशस्ति महाकाव्य की रचयिता कौन थे? तो इसका आंसर आ जाएगा रणछोड़ भट्ट तैलंग, ठीक है। अब हमें पता होना चाहिए कि मेवाड़ में राजा हुआ था राज सिंह, ठीक है, सोलह सौ बावन से सोलह सौ अस्सी तक उसका शासनकाल रहा था। उन्होंने एक राजसमंद झील का निर्माण करवाया और उसकी नौ चौकी पाल पर बड़ी बड़ी शिलाओं पर, पच्चीस बड़ी बड़ी शिलाओं पर मेवाड़ वंश का क्या लिखवाया, इतिहास लिखवाया, ठीक है। तो उसके रचयिता कौन थे? रणछोड़ भट्ट तैलंग। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वह कौन सा प्रथम अंग्रेज इतिहासकार था जिसने राजस्थान की जागीरदारी व्यवस्था पर लिखा? तो हमें पता है कि अंग्रेज कौन अंग्रेज था जिन्होंने राजस्थान में बहुत ज्यादा अपनी रुचि दिखाई, तो उसका आंसर आ जाएगा कर्नल जेम्स टोड, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि वंश भास्कर के रचयिता कौन है? तो वंश भास्कर के रचयिता कौन है? सूर्यमल मिश्रण है। अब थोड़ा सा हम सूर्यमल मिश्रण के बारे में पता कर लेते हैं। ये बूंदी जिले में इनका जन्म हुआ था, ठीक है, अठारह सौ पंद्रह से अठारह सौ पैंसठ तक, मतलब अठारह सौ पंद्रह में इनका जन्म, अठारह सौ पैंसठ में तहत। एक तो इनकी पुस्तक होगी वंश भास्कर, इसके अलावा इन्होंने वीर सतसई भी लिखी थी, ठीक है। वीर सतसई भी इनकी एक मुख्य ग्रंथ है। एक वंश भास्कर हो गई। वंश भास्कर को इनके दत्तक पुत्र सूर्यमल मिश्रण का एक दत्तक पुत्र था, दत्तक पुत्र मतलब खुद का पुत्र नहीं, गोद लिया हुआ पुत्र, मुरारी दान, उन्होंने वंश भास्कर को कंप्लीट किया था, ठीक है। ये जो सूर्यमल मिश्रण है ये बूंदी के राजा थे, बूंदी का राजा हुआ था महाराव राम सिंह, ठीक है। महाराव राम सिंह के क्या थे, दरबार में कवि थे, ठीक है। बूंदी का राजा हुआ महाराव राम सिंह, उसके दरबार में कवि थे, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कवि राजा श्यामलदास, ठीक है, और पुरातत्ववेत्ता मुनि जिन विजय का जिस जिले में जन्म हुआ तो वह जिला है, ठीक है। तो इसका आंसर आ जाएगा भीलवाड़ा। अब कवि राजा श्यामलदास के बारे में अगर हम पता करें तो इनका जो कवि राजा श्यामलदास की एक मुख्य पुस्तक है वीर विनोद, ठीक है। देखो एक पुस्तकों से लेखक और उनके ग्रंथों से रिलेटेड बहुत क्वेश्चन आते हैं तो हमें पता होना चाहिए। कवि राजा श्यामलदास वीर विनोद इनकी मुख्य पुस्तक है और ये पांच जिल्दों में, मतलब इसके पांच भाग होंगे, पांच जिल्दों में इसमें लिखा गया है, ठीक है। इसमें ज्यादातर किसके बारे में बताया गया है, मेवाड़ के जो राजा थे, मेवाड़ के जो राजा थे, पहले भाग में तो लगभग अलग अलग जगहों का, मतलब भारत का, यूरोप का, एशिया का, ऐसे महाद्वीपों का वर्णन किया गया है। और चार जिल्दों में क्या किया है, मेवाड़ के राजाओं का अलग अलग राजा से अलग अलग राजा के समय तक का इसमें वर्णन किया गया है, ठीक है। निम्न में से कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है, मतलब लेखक और रचना कौन सा सुमेलित नहीं है, ये हमें पता होना चाहिए। तो जयानक भट्ट ने पृथ्वीराज विजय लिखी थी, हमें पता है। विद्यापति ने पुरुष परीक्षा लिखी है, ठीक है। जयसिंह सूरी ने हमीर मदमर्दन लिखा है। और मंडन, अब मंडन कौन था, मंडन कुंभा के समय में एक प्रशस्तिकार था, शिल्पी था, उन्होंने संगीत राज नहीं लिखी थी, ठीक है, उन्होंने पुस्तक लिखी थी राजवल्लभ, ठीक है, राजवल्लभ उन्होंने पुस्तक लिखी थी कुंभा के समय में। और ये संगीत राज, संगीत मीमांसा, ये हम पढ़ चुके हैं कि ये कुंभा के द्वारा लिखी गई थी, तो इसका आंसर आ जाएगा फोर्थ, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्न में से किस क्षेत्र में पंचमार्क सिक्कों के बारे में सबसे पहले साक्ष्य प्राप्त हुआ है? तो राजस्थान में सबसे पहले पंचमार्क सिक्कों के बारे में साक्ष्य प्राप्त हुआ। अब पंचमार्क सिक्के क्या हैं? ये भारत के सबसे प्राचीन सिक्के हैं और ये मौर्य काल के सिक्के हैं, ठीक है, सबसे प्राचीन सिक्के और मौर्य काल के सिक्के हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि चंद्रबरदाई द्वारा रचित ग्रंथ का नाम है। चंद्रबरदाई ने कौन सा ग्रंथ लिखा था? तो चंद्रबरदाई ने पृथ्वीराज रासो लिखा था। चंद्रबरदाई के बारे में हमें पता होना चाहिए कि अजमेर का जो राजा पृथ्वीराज चौहान तृतीय था, उसके दरबार में प्रमुख विद्वान थे, ठीक है। ये वो ही पृथ्वीराज रासो है जिसमें चंद्रबरदाई ने जो राजपूतों के जो चार, चार जो वंश हैं उनके बारे में बताया कि आबू पर्वत पर गुरु वशिष्ठ यज्ञ कर रहे थे और उसी अग्नि से चार राजपूतों की, चार राजपूतों के चार वंशों की उत्पत्ति होती है, गुर्जर प्रतिहार, परमार, चालुक्य और चहमान, ठीक है।
तो ये चंद्रप्रदाई के द्वारा कौन सी ग्रंथ लिखा गया? पृथ्वीराज रासो, ठीक है। ये कौन सी भाषा में लिखा गया था? तो ये भी हमें पता होना चाहिए, पिंगल भाषा में इसको लिखा गया था, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चेतावनी रा चुंगटिया नामक रचना किस क्रांतिकारी द्वारा की गई थी? तो चेतावनी रा चुंगटिया केसरी सिंह भारत के द्वारा की गई थी, ठीक है। अब पता होना चाहिए कि क्यों लिखा था। देखो, मेवाड़ का महाराणा था फतेह सिंह, मेवाड़ का महाराणा हुआ फतेह सिंह, उनका शासनकाल था अठारह सौ चौरासी से 1921 तक, ठीक है। 1899 के समय में मेवाड़ में भयंकर अकाल पड़ा था। जब सन 1899 चल रहा है तो हमें पता होना चाहिए उस समय विक्रम संवत कौन सा चलेगा, क्योंकि विक्रम संवत जो ईस्वी जो सन चलता रहता है उससे सत्तावन वर्ष आगे होता है। मतलब आज हमारे अगर 2020 सन चल रहा है तो उसमें सत्तावन वर्ष जोड़ लो। अगर आपसे कोई विक्रम संवत पूछे कि आज कौन सा, इस समय कौन सा विक्रम संवत चल रहा है, तो सात और सात दो हजार सतहत्तर विक्रम संवत इस समय चल रहा है। ईस्वी से विक्रम संवत सत्तावन वर्ष आगे है, ठीक है। तो उस समय 1899 में अकाल पड़ता है, मेवाड़ का राजा होता है फतेह सिंह, अकाल पड़ता है खतरनाक वाला, ठीक है। विक्रम संवत चल रहा था कौन सा? उन्नीस सौ छप्पन, तो उस अकाल को बोलते हैं छप्पनिया अकाल, ठीक है। तो क्वेश्चन आ जाए कि छप्पनिया अकाल किसके समय गिरा था? तो फतेह सिंह के समय गिरा था, ठीक है, पहला क्वेश्चन। दूसरा क्या है कि छप्पनिया अकाल के बारे में अगर हम एक क्वेश्चन और बात करें कि मेवाड़ में पड़ा हुआ अकाल, लेकिन फतेह सिंह, फतेह सिंह चला जाता है कि दिल्ली में, दिल्ली में 1903 में कर्जन क्या करता है, दिल्ली दरबार रखता है। क्यों रखता है? क्योंकि उस समय लंदन का राजा, लंदन का जो राजा है एडवर्ड सप्तम, एडवर्ड सप्तम बनता है, तो उसकी खुशी जाहिर करने के लिए कर्जन यहाँ पर दिल्ली में पार्टी रखता है एक तरीके से, ठीक है। अब फतेह सिंह वहां जाता है, मेवाड़ की हालत खराब, तो जो केसरी सिंह भारत है वो तेरह, तेरह डिंगल भाषा में सोरठे लिखकर भेजता है किसको? फतेह सिंह को। और इससे फतेह सिंह में जो अपने राज्य के लिए काम करने की भावना जागृत होती है, ऐसा बोलते हैं कि वो दिल्ली दरबार में गए बिना ही वापस लौट आता है, ठीक है। तो चेतावनी रा चुंगटिया नामक रचना किस क्रांतिकारी द्वारा की गई थी? केसरी सिंह भारत द्वारा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन और लास्ट क्वेश्चन है आज के हमारे सेशन का। पोथीखाना जयपुर, पुस्तक प्रकाश जोधपुर, सरस्वती भंडार उदयपुर में समृद्ध साहित्य उपलब्ध है जो न केवल राजस्थान को बल्कि भारत को भी समृद्ध बनाए हुए किससे संबंधित है, ठीक है। तो वो राजस्थानी साहित्य से संबंधित, ठीक है। तो ये हमने राजस्थान के इतिहास से संबंधित जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है उनको डिस्कस किया, ठीक है। Okay, thank you.